हेलो स्टूडेंट्स, आपके लिए लेक्चर नंबर नेक्स्ट लेकर आया हूँ BINOMIAL THEOREM का। I think ये मेरा लास्ट वीडियो होगा BINOMIAL THEOREM से रिलेटेड। देखिए इस क्वेश्चन में कहा गया है कि find the coefficient of x पे power three in two x square minus one बटे एक्स पे पावर नाइन। इस बात को समझना है कि क्वेश्चन में क्या कहा गया है। कहता है कि जब इस BINOMIAL THEOREM को एक्सपेंड करेंगे तो उसके एक्सपेंड करने के बाद इसके आंसर में हमें आएगा x पावर थ्री, और x power three के साथ में जो भी नंबर मल्टीप्लाई रहेगा वही हमारा आंसर होगा। तो सबसे पहले इसको एक्सपेंड करना होगा। एक्सपेंड करने के बाद हमें r का वैल्यू निकालना होगा। जब उस r का वैल्यू हम इसके एक्सपेंशन में पुट करेंगे तो हमें x power three find होगा, और x power three के साथ में जो नंबर मल्टीप्लाई होगा वही मेरा रिक्वायर्ड आंसर होगा। तो क्वेश्चन का भावना यही था। तो इसके भावनाओं के अनुसार हम इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व, देखिए बच्चों लिखा है given two x square minus one upon x पे पावर नाइन। तो सबसे पहले यहाँ हम लिख सकते हैं n बराबर पावर नाइन, a बराबर पहला term two x square, b बराबर दूसरा टर्म माइनस वन बटा एक्स दिया है। जो चिन्ह रहता है ना उसके साथ लिखते हैं। अच्छा, r बराबर हमें यहाँ मालूम नहीं है, पहले r निकालना होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे बाय फार्मूला। फार्मूला तो आपको याद हो गया होगा, r plus one बराबर N C R into A पे power n minus r into B पे पावर are. तो बच्चों इस एन के प्लेस पे क्या रखेंगे, नाइन। आर की जगह क्या रखेंगे, आर ही, क्योंकि आर तो मालूम ही नहीं है। यहाँ लिखेंगे आर इंटू ए बराबर टू एक्स स्क्वायर पे power nine minus r into B के प्लस पे माइनस वन अपॉन एक्स पे पावर are. इसको लिखेंगे नाइन सी आर इंटू, हमने क्या बताया ब्रैकेट में अगर दो अलग अलग टर्म है, यानी यहाँ पे देखो एक कांस्टेंट वाला है, एक्स वाला है, उस पे पावर अलग अलग कर लेते हैं। तो टू पे पावर इतना, यानी टू पे power nine minus r into x का एक्स स्क्वायर पे power nine minus r into minus one पे पावर are बटे एक्स पे पावर are लिख सकते हैं। आगे देखिए इसको हम क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे nine C R into two पे power nine minus r into x पे पावर, एक्स पे पावर देखो ब्रैकेट के अंदर दो है ना, ये दो सब पावर से गुना होता है, तो नौ दूना अट्ठारह माइनस टू आर, यहाँ हो जाएगा अट्ठारह minus two r into minus one पे power are, sorry minus one पे पावर आर अपॉन एक्स पे पावर आर। इसको देखिए लिखेंगे nine C R into two पे पावर नाइन माइनस आर। बच्चों देखिए यहाँ है एक्स पे पावर अठारह माइनस टू आर, इस अठारह माइनस टू आर में ये आर जब माइनस होगा तो ये हो जाएगा एक्स पे पावर अठारह माइनस टू आर, क्योंकि डिवाइड है पावर घटेगा, इंटू माइनस वन पे पावर आर। इसको लिखेंगे nine C R into two पे power nine minus R into x power अठारह, पहले माइनस वन को लिख लेते हैं, माइनस वन पे पावर आर इंटू एक्स पे पावर अठारह minus three R, equation first. अब यहाँ आने के बाद देखिए इसका सॉल्यूशन एकदम सेम जा रहा है, इंडिपेंडेंट टर्म की तरह जाता है ना। हाँ, वहाँ हमें आर का वैल्यू मालूम होता था, लेकिन यहाँ आर का वैल्यू मालूम नहीं है। लेकिन क्या दिक्कत, आर का मालूम नहीं है तो आप आर का वैल्यू निकाल सकते हैं। हमें क्वेश्चन में कहा गया है एक्स पे पावर थ्री का कोफिशिएंट निकालना है। तो बच्चों बताओ एक्स पे पावर थ्री का कोफिशिएंट जो होगा वही कोफिशिएंट होगा हमारा किसका, एक्स पे पावर अठारह माइनस थ्री आर का। तो इसका मतलब ये वाला टर्म एक्स पावर थ्री के बराबर हो जाएगा। तो क्वेश्चन में जो दिया रहेगा ना कि कौन से कोफिशिएंट एक्स पावर जो जितना दिया रहेगा वो पावर इसके बराबर कर देंगे। इसीलिए बाय क्वेश्चन से एक्स पावर अठारह minus three R is equal to x power three. ये वाला कहाँ से लाए, इक्वेशन फर्स्ट से, और ये एक्स पावर थ्री कहाँ से लाए, क्वेश्चन से, वहाँ पे दिया रहेगा। अब देखिए ये एक्स एक्स कट जाएगा, अठारह minus three R is equal to three, यहाँ हो जाएगा आपका थ्री आर बराबर तीन, जब इधर माइनस होगा तो यहाँ हो जाएगा पंद्रह, इसीलिए आर बराबर पंद्रह बटे तीन बराबर पाँच, यानी आर बराबर हमारा क्या वैल्यू निकला, फाइव निकला। तो क्यों नहीं हम इक्वेशन वन में आर के जगह फाइव वैल्यू पुट कर दें। चलिए बच्चों पुट कर देते हैं। हम लिखेंगे फ्रॉम फर्स्ट से नाइन सी, इसके जगह पे क्या पुट करेंगे, फाइव, यहाँ हो जाएगा फाइव इंटू टू पे power nine minus five multiply minus one पे पावर फाइव इंटू एक्स पे पावर अट्ठारह माइनस थ्री गुना फाइव, ये हो जाएगा nine C five multiply two पे पावर चार गुना, अब देखो ये माइनस वन हो जाएगा, माइनस वन पे पावर ऑड है तो odd negative into x power अट्ठारह माइनस पंद्रह, ये हो जाएगा माइनस नाइन से फाइव मल्टीप्लाई दो पे पावर चार, दो नौ चार नौ सोलह मल्टीप्लाई एक्स पे पावर थ्री। इसीलिए इसको हम लिख सकते हैं minus sixteen into nine C five into x power three. हमें कहा गया है कि एक्स पावर थ्री का आंसर बताओ क्या होगा, एक्स पावर थ्री का कोफिशिएंट। तो देखिए तो एक्स पावर थ्री आया ना, तो इसका कोफिशिएंट क्या है, इसका कोफिशिएंट ये है, इसीलिए हो जाएगा आंसर हमका रे बाबू minus sixteen into नाइन सी फाइव, ये आपका रिक्वायर आंसर। तो आपका जो क्वेश्चन दिया रहेगा, जिसका कोफिशिएंट पूछेगा ना लास्ट में वही कोफिशिएंट आएगा, इस चीज़ को आप ध्यान में रखना। अगर वो उतना नहीं आता है तो आपका कैलकुलेशन कहीं गलत हो गया है, ठीक है। तो आज यहीं पे हम BINOMIAL THEOREM का लेक्चर को समाप्त करते हैं। हमने पूरी तरह से बाइनोमियल चैप्टर को लेक्चर वन से लेके आप लेक्चर लास्ट तक देखिए, टोटल क्वेश्चन का आप सीरियल वाइज मैंने सॉल्यूशन किया है। Thank you.